बेबी बम के साथ वोट डालने पहुंची deepika पादुकोण, ये क्या kareenakapoor का कैसे फिसला पैर? Savi का ट्रेलर कब होगा रिलीज? आखिर कौन से फिल्म में अब नजर आने वाले हैं Karan Johar के साथ Tiger Shroff? वेल, शाहरुख खान से लेकर akshaykumar तक, सल्लू भाई से लेकर kareenakapoor तक, क्या खास था आज दिन भर, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। हे गाइस, मैं हूं दामिनी सिंह और आप देख रहे हैं buzzzooka Reviews। भाई लोकसभा का इलेक्शन था और ऐसे में bollywood के हर एक सेलेब्स ने अपना वोट डाला है। ऑलमोस्ट सभी सेलेब्स पोलिंग बूथ पर दिखाई दिए और साथ ही साथ अपना मतदान करते हुए नजर आए। इस लिस्ट में फिर वो चाहे salmankhan हो, शाहरुख खान हो, akshaykumar हो, कृति सेनन हो, kareenakapoor हो या फिर कोई और सेलिब्रिटी हो, हर किसी ने अपना मतदान डालकर बाकी लोगों को भी मतदान करने के लिए अप्रोच तो कर ही लिया है। तो शुरुआत करते हैं आज के सबसे फर्स्ट न्यूज़ के साथ, जिसमें भाई आज के सबसे हॉट न्यूज़ है deepika पादुकोण की। जी हाँ, deepika पादुकोण की प्रेगनेंसी की खबरें जहां पिछले काफ़ी लंबे वक्त से सोशल मीडिया पर लाइमलाइट में थी, तो भाई deepika पादुकोण का बेबी बम्प देखने के बाद अब पहली बार हर कोई हैरान रह गया है, क्योंकि deepika प्रेग्नेंट है ये न्यूज़ तो हर किसी के पास थी, लेकिन बहुत ही कम लोग होंगे शायद जिनके सामने deepika पादुकोण का बेबी बम्प आया था। ऐसे में आज लोकसभा के इलेक्शन के दौरान deepika पादुकोण रणवीर सिंह के साथ पहुंची थी इलेक्शन के लिए वोटिंग करने के लिए। अब ऐसे में deepika पादुकोण को जब उनके बेबी बम्प के साथ कैप्चर किया तो भाई सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो गया। वेल, आपको कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताइएगा, लेकिन इससे पहले अगली खबर पे हम नजर डालते हैं। वेल, अगर बात करें अपने नेक्स्ट हॉट न्यूज की तो इस लिस्ट में kareenakapoor भी शामिल हैं। जी हाँ, bollywood एक्ट्रेस kareenakapoor भी जहां lok sabha election के लिए वोटिंग करने के लिए पहुंची थी, इसी दौरान जब वो गाड़ी से उतर रही थी तभी उनका पैर कहीं ना कहीं खड्डे में नजर आया, जिसकी वजह से वो फिसलती हुई भी नजर आई। फिर क्या था, एक बार जो वीडियो कैमरे में कैप्चर हुआ तो उसका सोशल मीडिया पर वायरल होना तो बनता ही है। वेल, इसके अलावा अगर हम बात करें अपने bollywood के अगले हॉट न्यूज़ की तो भाई lok sabha election में तो हर किसी ने लाइमलाइट बटोर ही ली है, लेकिन इसके अलावा एक और खबर आग की तरफ फैली हुई है जो है Tiger Shroff और Karan Johar का फिर से एक साथ आना। जी हाँ, रीसेंट रिपोर्ट्स की माने तो Karan Johar के साथ अब फिल्म करने वाले हैं Tiger Shroff। जी हाँ, लेटेस्ट रिपोर्ट्स की माने तो Tiger Shroff Karan Johar के फिल्म में जल्द ही नजर आने वाले हैं और ये फिल्म 2025 तक रिलीज होगी। हालांकि अभी तक इस फिल्म का टाइटल अनाउंस नहीं किया गया है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि ये काफ़ी एंटरटेनमेंट से भरपूर होने वाला है वेल, देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि इस बार आपको Tiger Shroff का कुछ और अवतार Karan Johar की Film में देखने को मिलने वाला है। तो आखिर कितनी किस्मत साथ देने वाली है इस बार Tiger Shroff की, ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वेल, इसके अलावा एक और हॉट न्यूज की बात करें तो भाई दिव्या खोसला कुमार की upcoming film Savi a bloody housewife का कल ट्रेलर रिलीज होने वाला है। कल ये रिलीज होगा शाम को चार बजे। वैसे में देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि क्या दिव्या खोसला के इस नए अवतार को ऑडियंस पसंद करने वाले हैं। ये रिस्पॉन्स तो हमें ट्रेलर रिलीज होने के बाद मिल ही जाएगा। वेल, ये तो हो गई बी टाउन इंडस्ट्री और अपकमिंग मूवीज की बात। इसके अलावा अगर हम बात करें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो भाई श्रीकांत Film को रिलीज हुए दस दिन हो चुके हैं और राजकुमार राव की इस Film का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भले ही बहुत ज़ोरदार नहीं है, लेकिन लोगों से इसका रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिल रहा है। वेल, साथ ही साथ इस Film को salmankhan का सपोर्ट भी मिला है। salmankhan ने अपनी इंस्टा स्टोरी के जरिए इस Film को एप्रिसिएशन दिया है। वेल, अगर बात करें इस Film के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो इस Film ने जहां ऑल ओवर इंडिया में छब्बीस करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पार कर लिया है, तो वर्ल्ड वाइड इस Film का कलेक्शन लगभग तैंतीस करोड़ का हुआ है। वेल, ये तो हो गई श्रीकांत Film की बात, लेकिन अगर बात करें तमन्ना भाटिया की स्टारर Film अरानमनाई फोर की, जो तमिल लैंग्वेज में रिलीज हुई थी, रीजनल लैंग्वेज में होने के बावजूद भी इस Film को ज़बरदस्त प्यार मिला है। तो वहीं इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो ये Film ऑल ओवर इंडिया में चौवन करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर चुकी है और वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इस Film का तिहत्तर करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है। अब आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आखिर ये Film कितनी सक्सेसफुल रही है। वेल, ये तो हो गई bollywood से लेके साउथ, बी टाउन इंडस्ट्री से लेके अपकमिंग मूवीज तक हर Latest Update आपके लिए। लेकिन इसमें से कौन सी Film आई आपको सबसे ज़्यादा पसंद और कौन सी न्यूज़ ने किया आपको सबसे ज़्यादा एक्साइटेड और deepika का बेबी बम्प वाला वीडियो कैसा लगा आपको, आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे Latest अपडेट्स के लिए, movie reviews के लिए, अननोन फैक्ट्स के लिए, bollywood गॉसिप के लिए देखते रहें buzzzooka Reviews channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।